Be happy, be healthy and be aware. मैं doctor Santosh Kumar, professor of urology हूँ, एक प्रीमियर हेल्थ इंस्टीट्यूट PGI Chandigarh में। तो एज ए urologist मैं prostate cancer, kidney cancer, bladder cancer, kidney में रुकावट, किडनी में स्टोन, पेशाब के रास्ते में रुकावट या मेल सेक्स प्रॉब्लम, इस सब का इलाज करता हूँ। तो एक जो आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, मैंने Prostate Cancer पे बहुत सारे वीडियोज बनाए हैं जो आप देख सकते हैं और आप अपना कमेंट और क्वेश्चन कर सकते हैं, या, या कोई असिस्टेंस की ज़रूरत हो तो आप उस पर कमेंट करके आप भेज सकते हैं। तो Prostate Cancer जब अर्ली स्टेज में होता है तो मैं Robotic surgery के द्वारा या और लोग भी Robotic surgery के द्वारा स्टेज वन और स्टेज टू में सर्जरी करके बिल्कुल क्योर कर सकते हैं। स्टेज थ्री में भी अर्ली स्टेज में हम Robotic surgery करते हैं, लेकिन जब स्टेज फोर डिजीज होती है, कैंसर फैली हुई होती है, तो हार्मोनल ट्रीटमेंट देनी पड़ती है। एक तो कैंसर जब बोन में फैली हुई होती है तो वो बोन कमज़ोर होता है और बोन में दर्द हो सकती है या बोन में फ्रैक्चर हो सकती है। दूसरा, यदि कैंसर बोन में नहीं फैल के दूसरी जगह, Prostate Cancer बोन में नहीं जाके दूसरी जगह फैली हुई है, फिर भी हम उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो उसका इफ़ेक्ट, ये कैंसर ओल्ड एज में होता है। Prostate Cancer पचास साल के ऊपर के लोगों में होता है, जो प्रोस्टेट ग्लैंड पुरुषों में होता है और पचास साल के ऊपर के लोगों में यूजुअली ये प्रॉब्लम होती है प्रोस्टेट ग्लैंड की कैंसर की। और जब कैंसर फैली हुई है उसका हार्मोनल ट्रीटमेंट देते हैं तो जो बोन है उसमें कैल्शियम की मात्रा की कमी होती है और बोन कमज़ोर होने लगता है। या कैंसर बोन में डायरेक्ट गई हुई है, फैली हुई है, तो भी बोन कमज़ोर होता है। इसलिए Prostate Cancer के मरीजों का जब ट्रीटमेंट होता है तो उन्हें देखना चाहिए कि उन्हें कैल्शियम मिल रही है या नहीं, दूध की अमाउंट एडिक्वेट ले, फैट वगैरह निकाल के। और यदि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है बोन में डेंसिटी की या ऑस्टियोपोरोसिस है, मतलब बोन खोखला हो गया है, तो एक इंजेक्शन भी लेने की ज़रूरत होती है जो बोन में कैल्शियम डिपॉजिट कराती है। तो जब भी Prostate Cancer किसी को है तो ये ज़रूर देखना चाहिए कि उनकी बोन का हेल्थ कैसा है, क्योंकि ये कैंसर बोन में फैल सकती है या जब कैंसर फैली हुई है और इसका इलाज कर रहे हैं हार्मोनल ट्रीटमेंट में, तो ये कमज़ोर बोन जो एज के कारण कमज़ोर है वो और भी कमज़ोर हो सकती है। इस तरह बोन खोखली हो सकती है या बोन में कैंसर डायरेक्ट गई हुई होती है, जिसमें फ्रैक्चर का डर होता है, पेन का डर होता है और और इसका ट्रीटमेंट दे के इसके दर्द को कम कर सकते हैं। तो ये था हमारा वीडियो Bone Health, बोन का स्वास्थ्य एंड Prostate Cancer. दूसरी एक चीज़ आपको ये भी बताना चाहूँगा कि नॉर्मल योगा या वॉक, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना हो बोन पे, लेकिन नॉर्मल वॉक और नॉर्मल योगा आप कर सकते हैं, लेकिन हेवी चीज़ जिसमें बोन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा हो, जिससे टूटने का डर हो, वो अवॉइड करना चाहिए। रेगुलर वॉक बहुत ज़रूरी है बोन के हेल्थ को मेंटेन करने के लिए। कैल्शियम, विटामिन डी और एक इंजेक्शन आती है जो बोन के हेल्थ को मेंटेन करती है, या नेजल स्प्रे आती है जो बोन के हेल्थ को मेंटेन करती है। उसके अलावा आपका walk, regular walk, regular sun exposure बहुत ही ज़रूरत है। तो be happy, be healthy and be blessed. Thank you.